थोड़ा आप नाड़ी देखना सीख लें अपने आप अपनी अपनी तो देखी लें पिर अपने परोशियों की देख लें दरवादों की देख लें और नाडी के हिसाब से आप ये तहे कर सकें कि आप वाग ऐख की कटेग्री में हैं, फिल्थर की केटेग्री में हैं . और नाडी का समबंद पूरे सब्सक्रिक ठो़ा है। बिन थर्मामेटर बगांशते हैं, और थर्मामिटर उपने मोगेँ तो आपना एक्यूडेट नहीं है, जितना आपका हाथ है, तर्मामीटर है, मरा हुआ है, और हाथ जीवन है, इसमें स्पंधन है, जीवन है, तो हाथ से नाड़ी की परिक्षा करेंगे, जितना आपकान एक्यूडेट आएगा, जैसे घर में किसी को भुखार आएगा, तो आप तुरण नहीं कर लेंगे, उखार इसना होना जाएगा, फिर इतना उखार है, तो क्या दबा होनी चाहिए, और नाड़ी देखके आप अपना प्रेशर भी तुरण काम कर सकते हैं, उंचे वाला कितना है, नीचे वाला कितना है, सिस्टॉलिक इतना है, डायस्टॉलिक इतना ये सब आप बता कर सकते हैं, और कुछ आठकस प्रकार की नाड़ियां बता हूँगा, वैसे तो बहुत प्रकार हैं, लेकिन आपको जितना समझ में आ सकें, कम कंफ्यूजर हो, सरल भाशा हो, हाला कि नाड़ी सबसे जटिल शास्त्र है, आयो में में दबाओं के बार बने दबाओं उससे भी ज़्यादा जटिल शास्त्र है, बहुत जटिल शास्त्र हैं, फिर भी थोड़ी सबर आसानी नाशा, तो करे सब प्रकार होगा, और कर मालें आपनी सब्र होगा, नाड़ी देखेंगे, या नाड़ी सीखेंगे, और उसके बाद उसकी मदद से उसमें एक अंकल रियाज देना चाहता हूँ, कि मैंने आपसो उल्टा सिखाया पूरा, उल्टा से मतलब आपके सीखेंगे, हिसाब से ये सबसे पहले सीखना चाहिए, तो आजबाद हो रही है, ये सबसे पहले सीखना चाहिए, लेकिन मुझे ऐसा लगता है, कि तो आपके सीखना चाहिए, उसमें रुचेता होती है, और इसके कारण से अपना चित उसमें रखता है, तो फिर्टिपल नौलिज बोई होती है, अभी थोड़े देर में आपके समझ में आ जाएगा, तो फिर्टिपल थोड़ा पाद में सीखना, तो मन में परेले इंट्रस प पहले का ध्यायर रित हैं, और यह जाएगा ज़िए वसमें फोड़ी बात लेकर उसको छोड़ गया, जान बीज़ भी इसको बात बात करे, तो जब मैं नाडी की प्यान परे, नाडी के बाली मैं सबसे प्लिजोटी सी जांगर्य के नाडी है क्या, आपके शरीम में आपके अपने अपने प्रखाव से, इनकी अपने अपने प्रखाव से, इनकी अपने अपने प्रखाव से, शरीब के घरन में इसका अपना असर है, जब जन्दर पुड़ती हैं, तो ये नाडिया पुड़ती हैं, कम होती हैं, इनके मात्यम से इक जीद का माने संचालन होता है, शरी अभला होगा नाडी शोरं अप्राणा है। सुनाया नाडी शोरं प्रणाष。 इसका मुल्ब है कि नाडी मुंकोशर्टर करते हुआ। ऐसे प्रणा है। नाडी शोर्टर प्राणाष। यह नाडी नाडी नहीं हैं। बगलत काम की है। करना चीमन नहीं चलता येा है घम शुबिभिगत करणे कि असक प्रिबिम बने आरे हैं. तो इसे दिरश्टी से कि हुती हुए। इस द्रश्ट्री से प्रिश को गजिए।। नाडी परिश ये से पेशेंट को सीवने की ज़ुरुदत बने की यह जहाथ है कि आप पेशेंट रहे आप फूर डॉक्टर बने हमारी को कारगेट रहें कि आप इसमें को प्रुप करते हैं तो इसलिए आपको सिखाना है तो नाडी चलिए कैसे है मैं इस बात कर चुका हूँ आपकी एक नाडी है दाहियं के नाडी में इसको कहते है सूरे नाडी और एक है दाहियं vast movie है नाडी इसको कहते है किम्षे नाडी मत्defense नाडी सबसे अची मानी जाती कि सूर्य और सित्र की सुलना में आपका उलड़ कर पढ़ाने, सुरि नाडिय का काम, आपकी शुकर पढ़ाने, आप में उत्ते जिना पर बादे, अब आप जिते खराब शक्त जानते हैं आपने जीवन में, सब जानी हिए यह सुरि नाडिया था, लेकिन ये भी चलिए, खराबी भी चलिए, बाद में ये कह करते हैं कि खराबी नहीं हो की शरीड में, तो जीवन नहीं, खराबी भी चलिए, लेकिन भी अंडिया, खोड़ा वुस्ता भी चलिए, खोड़ा खराब बाते आए, ये सब चलिए, जोग या सब जरस है, आप संद ग्यार्टे पर बादे, संतों के लिए विबूचर तरफिंधों के लिए विए सादों के दिल से कई किसी के बारे कर अपके दिल से तुमको सुर्यणाडी विफ्प्रु दिल चाहिए, ऐसा मानी के सादू, संत्र, ब्रह्मचारी और बड़रा सत्रतने Inflexion इनकी जिन्मेरी में चल्रनाडी नहीं प्रिण होती है। लेकिन आपके लिए चल्रनाडी सारी महत्तु के नहीं, सूरे नाडी के महत्तु के होती है। अगर सूरे नाडी जिन्में नहीं होगी ना, तो कोई बच्चा प्लदा नहीं कर सकता। यह सूरे नानी का बतात है जो आप अपनी समसाथ में जनुदेते हैं तो आप जान लेके कि जीपन आके बढ़ाए तो इसी पी ताकत पर बढ़ा तो उनके जना चाहिए जो जो पी चाहिए ब्लड फ्रेशर बढ़ा हुआ हो ब्लड शुगर बढ़ी हुए तो जब जरूरतवड़़ए तो ब्लड शुगर बढ़ जाए जरूरत पड़़ए तो आपके शरीम है उसका आजाए जब जरूरतवड़़ए धो हो यह सब काम जरूरत के हिसाप से हैं लेकिन विज्ञान ये कहता है जरूरत बढ़ी तो आपने भी भी बढ़ा लिया, जरूरत बढ़ी तो उस्ता भी ला लिया, जरूरत बढ़ी तो इतना भी ला ली, अब इसको थोड़ी दे गवाशाम कर दो, ये हरस्वन ने चलिए, शाम हो जाना जो, आपके शरील में ऐसी जरूरत बढ़ी हुई है, इस नाड़ियों की मदद से, जरूरत के हिसाब से आपको ये सम चीज़े आती हैं, और फिर आप दियाव शामिट हो जाती हैं, जादा देर के पहने हैं, गुस्ता जादा देर के लाएं, तो इस ना जादा देर के लाएं, जो चुरूरत जादा और बैज लेसरे के प्लती मन में खराद जाहता हैं, जांडा देर के लेएं, थोड़े लेट रहेंगे और उसके लाएं शामिट होगें, तो इही अच्छा है, इसी को आधियर पाहाना है आप खोई भी काम करते हैं, यो बीप बढ़ता ही है तो तो नहीं वाला है, आप कुछ भी काम करें, नहीं हट करें, बिप्य बढ़ने वाला है, फिर इतना है कि काम खतम होते ही उसको शांत हो जाना है, जो ब्लड प्रेशर के मरी जोते हैं, उसका बिप्य बढ़ता तो है, जो शांत नहीं होता है, यह है सबस्क्राइब, तो उन शुगर बढ़ते हैं, सब्सक्राइब बढ़ते हैं कोई भी समय पर आप जब कोई काम करने के तयारी परेटे तो शुगर भी बढ़ेगी पूर्पोस लेमत बढ़ेगा इने तो इनाशी ने परेगी शुगर पढ़ेगी, ये फोरी देल ला तो कम भी होनाचेज इसके बहुत जरुर्वरत हैं कि शुगर डी पर्पे प्रेट जीशने से चलिदाए पिर इसके विप्रीज है चंद्रनाडी ओं है जो आपको कल्माशी इंता से खाते हैं कल्माई आप करते , इमेजनेशन, आपमें फ्रेव, बासनले, पर्मा, दया, ओना ये कोंट के लिए है। तो आप समझ देए चजर नाडी के पर वाव मैंगा है अब मनुश्यों का सुभाव होता है तो हम नाडीों के एसाब से सुभाव का बरएकी करफ करते हैं हम भाने जो की जिस्ता करसे माझे है क्यों ये आद्वी चजर नाडी वाला है इससे वे बाला है नुब आख इसमय एकी जाते है तो एशेंट सम wey बात करते है, भथ मैं गुष नहीं नहीं समझ में रही है तो उसकी आँकें दें दे, सबसे जाथा देर हम बाते हैं हम ब्रुत बोजाते हैं आँकें देर तो लिए प्रुत है यह चंत्रवाला है यह चंत्रवाला है, आपिया कभी जूट ने कोड़ है, और आपों से कुछ बच नहीं सकता है, इसलिए दुनिया के अप्देश में अब आपों के ही फॉलिक्शन होने लगें, यह फॉलिक्शन को तो पहले हांद के को, कैमरी, क्योंकि यह जूट नहीं हो की सकती है तो पिलए हब सुर्वस से होगया, यह जूट नहीं, अनके बच नहीं होगा तो जैसे हैं हम तैक कर लेके कि यह चंत्रवाला फॉलिक्षन होगा, आप निष्टके रहे है कि चंत्रवाला फॉलिक्त लें कर ददेशन हो जाता है, आप जद़ते हैंabile इतनी इसमें इतनी इसमें, फिर फोड़ी बेर के बाद हम सुम आउट नी जाब कर लिए हैं, तो तो दमाएं हमारी ये सेलेक्शन बढ़ होता जाता है, और अंधु में जाएं दो या दी दमाई कच्ते हैं, तो उन करें से ये आपको लेना है, या ये आपको करता है, तो ये आपको करते हैं, ना जादा दुस्ता करेंगे, ना जादा किसी को प्रेंट करेंगे, ना उनको बहुत देजिने आरेंगे, ना बहुत शाम करेंगे, ना किसी को बहुत जहना करेंगे, और ना किसी की मदब जादा करेंगे, वो बीच वाले हैं, मधे मधे बीच का रास्ता, ना पो left फोंगे ना पो right फोंगे, बीच बरे, आयो बेर ये कहता है कि ये बीच बरे रास्ता है, तो आपके कित्यों अच्का है चन्रवाला जोनी अच्छा, उसमें तो सारे सथूँ और बहुत सथूँ भी नहीं चेहिए, बीच बरे रास्ता चेहिए, अगर श्रीक्रश्च जब चंत्रनाडी एक्स्रीम को जाए जब चंत्रनाडी एक्स्रीम को जाए बिल्कुल कायता आजाएगे, बिल्कुल नकुसकता आजाएगे, तुर बड़ी मुश्की होती है दोहां बढ़ने हैं, लाज़ने हैं, तो बहुत जादा उधर नहीं घानाए, चज़्वती करण, बहुत जादा अशून की करण भी नहीं जाएगे, बीच घरनाएगे, आप दीवि शास्त्र ने सम्कूल त्यार की बात लेज़ भी करी, सद व्यवस्तों फिरी, आपके. अगर यार भी परो दिवकत में सब भोगी करो, लेगि भोग करो त्यार भोग अपर. अब को सुनखे है है नहीं होगी, η किस देश पे समिसिषाद्द को होग्ते मुथ इसे छुआती नहीं है, होग तो कर नहीं है बस प्यार गुत पर करना जोज हो सिम greatly अ्युक्त में बन जाओंा, इस प्यार को पर गुत पर वो आपिसमा कीशावास्याम इदम सर्वाम यतिंच जगत्याम जगत तेलं यतेलं भूपी था नो जदरह कसे से ये सारे चलाचर जगत्य में भूपी है वो अग्मान का दिया हुआ है इसलिए इसका भूप तो करना ये प्याख पूर्वा करना तो आपको कमंडर लेंके खिमाल में नहीं जाना चारे आप लोगों के निक मी havenए हैं आपको यह यह दर्कान थे जगान उपनी बूत करना है और जिवन भी चणाता है और प्याख के साँठ तो यह मद्यनाडी यही सिखाती है, त्यार पूर्वक भोग, यह मद्यनाडी सिखाती है, प्रेम पूर्वक उस्था, यह मद्यनाडी सिखाती है, या कराती है, सिखाने से अच्छा शक्त इस दिमाव करता, तो मद्यनाडी क्या कराएगी, त्यार पूर्वक भोग कराएगी, जरुडर पोहां वुरा है। ऐसे मह elder तो महach ओके माज खाए मा उन्माय है। मक मैं अभी मुंधे जरुडर को लेगी तो जरुडर कहाद के उपाद भी हुए। जरुडर को लिए पिर नियरुडर को गौधी तो उसको प्याव है। दें वो सिर्टारा नियुए है कि um iç इतने को रहन है मन्ते मारी भाद बाल है इमोशनल मी है और लिए गत्रोर हमानी इसे हमाने जिल पर्फोर ही ओढी है कि इमोशनल है वी सुर्कर्फॉर साथ मात्यका आजा जा था कि सामा के रूप से जो स्वस्थ हिस्त्रिया है उनकी मत्रे नाड़ी की प्रबल है और सामा के रूप से जो पुरुश है उनकी सूरे नाड़ी प्रबल है सामा के रूप से ये लेचर्म है अब ये क्यों है इसका कोई एस्प्रिनेशन नहीं सामा ने रूप से खुर्षों की सूरे नाड़ी प्रवाद है और सामा ने रूप से बच्चों की चंटर नाड़ी प्रवाद है बच्चों बच्चों आप लेजिए Imanination सबसे काला है यह अलग है तो उनके पास शब्दों की कभी है उसको उब्यक्त नहीं करते लेकिन आप इवेसनेशन करवाना है तो बच्चों से करवाने तो बच्चे सामने रूप से चदर नाड़ी के परभावन है बड़े सामने रूप से सुनी के परभावन है इस्त्रिया सामने रूप स अब इसको बार्ट कित अपने ज़र ले लिया, दच्चों के बारे मुझाने काता हो, कफ्त प्रधान हैं, ठीक है? तो जिनकी चन्दर नाड़ी है, प्रबल, वो कफ्त प्रधान भी होगे, जिनकी सूरे नाड़ी है प्रबल, वो कफ्त प्रधान होगे, गुस्था जाए, जर यह सब सूरे नाड़ी का पता है, तो यह सब कित वाले प्रधान होगे, अब बार्धान भार्धान होगे, यह लगत्तव बीच मे रहे हैं, मद्य नाड़ी के नजबी तवाले पास, तो आप देखिए, सामा दे रूप से बहिलाओं को बार्ध की बीमारियां सबसे ज़्या बार्ध में तो पहले हैं, क्योंकि वो बद्य नाड़ी का चड़ता है, बुर्षों को इससी बीमारियां सबसे ज़्या, और बच्छों को प्रस्तों, तो अब यह किस्ता यहां होगे देखिए, बिराम करते हैं, आज बार्धान होगे, अब यह नाड़ी को पैचाने कैसे तो एक तरीकत में महोगी जाए, आपकी नाड़ी कौन सी चल रही है, कब प्रवल है, कौन सी तो आप उम्हीं रखो, नाletter में चेर्धियां, तो ज़हां से तेज हवा आ रही है, और जा रही है बस अफिते गो नाड़ी चल रही है, आइे दर राइट और लेट चल रहे हो उस समय आप नियान भखे उसी के प्रभाव में अगर सूरी चन्द ये प्रिति के प्रभाव में चन्द चन्द ये तो कफ के प्रभाव में तो अपना इलाज करते समय या दूजों का इलाज करते समय आप ये नियान भख सकते हैं कि बही मैं इस समय इत्री असर में हूँ तो हम दोले क्या रहना चाहिए तिर्टो को बंग करने के लिए दमाइं खानी है दमाइं खानी है दमाइं खानी है दमाइं खानी है इसी तरह से अजवाइन, अजवाइन, कुछ बताशन, तो आपको यह बताई जा चुकी है, शायद आपमे रोड़ भी की होगी नहीं को किताब में यह लेखे यह है, कौन सी चीज़ क्या नहीं है, अब आपको आगे छोड़ा बढ़के बात करता हूं, आगे बढ़के एक छोड़ी सी बात कहते हैं, पीछ में फोड़ने के प्रेक देना, कि यह नाड़िया नाच से बता हो गई, यह सबसे आसान है, इसमें कोई रखना है, बस भी रखना है, कौन सी चीज़ कभ खाए, मांगो बात नाड़ी है, सौरी, कफ नाड़ी है, चंकर ना नाड़ी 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 नाड लाड़ी चल करेंगे चंदरवाधी तो यहां पैको से इसको rape को क है gue्पिन से चले जब करें तो कुन सी नाड़ी करें, कैसी नफ़ी चलें तो कौन सी नाड़ी है, और कैसी चलें तो कौन सा रोग है, वहाइक वित देख्रिकाप है, यह मैं फुर्देशना बजाते हैं, प्रव्त के लिए छोगा सहे नावशना, क्या हुआ है ? चीच है तो फिर फुरुष रहे हैं अब मैं आपको एक चोटी से जाने है देखें मैं फुरु दिर पार आपसे का ना इस्त्रिया जो बच्चे है किसके लख़ी में जय बखाड़ी मर्च बच्चे बच्चे हैं बच्चे हैं अब पुरुष मरे जो बढ़े दोथ अब देखें इस्त्रियों की मते नाड़ी है इसलिए जुस्की गति कुरुषजों की गति मत bez नाड़ी जाला असर जो होता है वह शरीर की मते अख्त्रियों ओर मते नाड़ी आशर है उसका वह प्रेंच से क्रेंटेड़ है तो माया यह जाता है कि इस्तुर्यो की नाड़ी पर इकश्चा की जाती इस उतका भाया हास देखना है क्योंकि वो मंद्र और मंद्री बागे हुआ है बागे हाल की इस देमा अगे और पुरुष को की सुवे नाड़ी पोताब तो उतको दाया हास सीघmeric तो कभी पुरुश की नाडी देखनी में हाथ लगाएं तो दाइमें हाथ को भी पढ़ना है और इसमी की देखनी में तो माईबाइब घर के लोगों के साथ करिए छोड़े बच्छों के साथ करिए जैसे भी मिले इसका अभियास करते हैं जिन में बंदर भी स्कृणिट के अ है है slit rar किया तो आतणे संथ आवर मरा अक उपतिया और गिना शुरूल की अगे आपके पित्ते की तरफ दापस वरूँदी वहाँ पित्ते कफी तरफ चलते है राणी पे हाथ रठा वंग्ली आरटी अब आपना इसका इसको इंद्ध नहीं है अब इसको गिंद नहीं से सब चीजने पर होती, गिंदा है, तो क्या गिंदा है? दढ़बल गिंदी है, तो आ तो बद्दे नाडी है आप समझ को पीच वाजी बद्दे नाडी की किल्की सबसे अच्छे तरीके से कांट होती है और अगर ये कांटिंग आप में सीख लिए तो आप में आधार जल जीन दिया ऐसा सबस्च अब इसकी कांटिंग क्या दे करनी है एक मिनट में आपको इसकी दढका दिन है ये जल इतनी हो दढक रहे हैं एक ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे एक मिनट में आप इसको बिंख सीख लिए तो आप वोगे रिया पी ये कैसे भी नी जाएगी अब मैं आपको एक सूची बता ताओं आप इसको लिख भी जोए मैं दुब बात में स तो आपने बार करता हूँ, बच्चों से शुखू करता हूँ, लिगे लिए शुखू, छोड़े बच्चे हैं, उनकी एक मिनट में कितनी चली चाहिए, दर्गर बिलनी हैं, तो उस्वस्थ हैं, अस्वस्थ हैं, इसको पहते हैं, अब गर्वस्थ शुखू है, जो मा के सबने हैं, उसकी दर्गर बिलनी हैं, और उसको हमाने के उस्वस्थ हैं, तो उसकी एक मिनट में 140 से 150, दर्गर, इस पहते हैं, एक सो चाली से 150, एक मिनट, जो मा के गर्व में हैं बच्चा, आप चाहें तो कि लिए जी, मा की नाड़ी पे हाथ रखिये, जो गर्वा सबसे जादा है, जैसे ही जड़ लेगा, तो इस पंदर गर्णता है, और समय ये गर्णता ही करेता, सबसे जादा है, एक सो चाली से 150, अब आगी की दिनी में इतना भी होता जाए, तो जड़ लेते ही पहते दिन का शुषी को अज़ए, वह तो अपरेटर्स से है, तुमें अब दिखाता हूं करके कैसे नापते है, है कोई दाक्तर, मैं ब्लड पोशर चेक करने का यन है, तो मान के लाव देगा, या उसके बोलो, दाक्तर के बोलो, कि सब को ठिखाने का है, आजकन क्या हुआ है, एक एलेक्ट्रोनिक उपकरन आगया है, मुश्किल से एक सवाब प दिखाने का आता है, तो वह एक दन सीब बताता है, डिस्प्ली सीब आजयाता है, आप उसको लगाओ पति बांदो, और पंप करो हवा, तो वह सीब बता देता है, तो आपका उप्छी रखते है इतना है दबाओ, मिन में रखते है दबाओ, एक ही सेचिंड माँ बता जयता उसमें उतर लिखा रहता है, एक डाय स्टॉलिक मने हाई, सिस्टॉलिक लो, ऐसा उसमें लिखके आता है, बहुतर से चोहतर सामान्य है, नहीं बत जाईए उसमें, नबवत का केल्पुलेशन बत करिये, इसमें कन्फुजन होगा, आप सीधे नाडी की गिंपी करिये, एक मिन सेवी सरल है, और यहं पर कई बार खराब हुआ तो धोका देता है, नाडी किसी की दोका नहीं देते, तो नाडी पखड़ना सीख लिजे, भीरे दीरे आपना पखलते रही है, पहले तो आपके खलासमें में तकलीफ आईजी है, कहां, तो कभी यहां रखके देखे, कभी य आप रखका हूं, तीन उंडली मेरी रखके है, यह जगपर सब की नाडी है, राइट की ही देखनी चाहिए, यह है देखे, मेरी उंडली यहां रखके है, आप खुद तच करके देखे ना, पंपी महरी है, गोई आत्ली तो इसको गिन देजे, सरल माहिती दे रहा हूं, यह आप दिखाओ, तो अगर आप ने यह देखिया, बहत्तर से कुछाप्तर है, तो सामान में, अप्सी के वापर तो हाई ब्लड प्रेशर, बहत्तर के नीचे तिलो, लेकिन आथा अथा अथा घबरा रहा है तो वो खुदी बताएगा, नहीं मिला, यह जो बितरा है नहीं है, तो आप नाडी से देखे चेक करेंगे न, तो धोका नहीं आता, लेकिन वो इंस्टूमेंन धोका देता है करिवा है, खराब हो गया, तो तो 320 BP दिखा देता है, 320 में आज भी मर जाता है, लेकिन वो दिखा देता है, अब का 320 है, अभी मेरा हो या था, बंबल में, में मेरे विए दोस्त के वर में बठाता हुआ तो इसमें लया लाया जिनका राजी बोष्ट करता है। तो मैंने मेरे को लगाया, तो हाई भीपी मेरा 320 आया, आना चाहिए 140, आज़ा 320, अब बोटो कहा है यार क्या हो रहा है तुमको, अभी अभीट करना पोड़ेगा, आई उसे ही मने का तुम छुप चुप चौप बेटो, मुझे कुछ नहीं हो रहा है, तो फुरी कहल रहा है, तो नहीं का पुल्स देखो डेरी, तो पुल्स लेका लाते है 14 तर, तो मैंने का अज़ा थे समझ में आया, ये इंस्रुमन गल्ती कर देता है, नाडिको गल्ती नहीं करती है, तो इसलिए नाडिको नहीं देखना सब से अचा है, आज़ा एंग्दी कर देता है, आपका ब्लड प्रशर के बाद क्या आएगा ब्लड प्रशर के बाद आप तरह करेंगे कि यह आदमी किस कट्रीब हो जाएगा यह बात माला है यह बित्न में चला गया यह त्वास में आएगा उसके बाद आप चिकित्सा कर पाएगे पर्फेक्ट थोड़ी अच्छी बहता तो यह ह आप ज़र आपके चले कि एक मिनट में अगर नाणी इतनी है तो फिर हमारे तेंपरेचर की स्थती जला देंगे हैं माँ करिए इक मिनट में साथ है ताप मान बगार आया है नहीं आया है तो आपको मैंने कैलक्मोरेशन दिये मानको नाणी 60 है एक मिनट में साथ है ठीक है तो आप करके देछना आज ही करके देखना आपके दरने घरमामीटर होगा नाणी दक साथ है तो तेंपरेचर 90 ही ए तेंडिन 590 होगा अगर लाड़ी एक 60 ताइमस चल पड़ी है तो बॉड़ी टेंपरिचर बॉड़ी टेंपरिचर समाने एक इंटर्बल बॉड़ी टेंपरिचर बिना खर्मा मीचल के आप कह सकते हैं कि ये नाइट एक नेटी फारे हैट होगा और 60 के नीचे हैं मानों 50 है 40 है तो समझ लेना एक इंटर्बल बॉड़ी टेंपरिचर कम भी होगा शरीक ठंटा होगा और शरीक ठंटा हो तो मुश्किल आती है इसलिए ध्यान रखना है कि नाइटी जो है नाइटी एक इंटी फारे नाइट के आसपास आने कम से लग 60 को बढ़ना है तो नाडी भी उपड़ेगी तेंपरिचर घटना है तो नाडी घटेगी तेंपरिचर नाडी का सीधा संपन्द है कि अगर नाडी में एक मिर्ट में इस्पंदल ना हो रहा है तो तेंपरिचर कम होगा इस्पंदल जादा है तो तेंपरिचर पढ़ेगा अब स सब्सक्राइब का मतलग 60% भी हो सकता है वच्पन भी हो सकता है तो तेंपरेचर उसी के लगती होगा ना इस लोगती होगा उसके जादा आगे पीछे हुआ तो फिर ध्यान देगी की बात रहेगा तो असी है, मान लोग एक मिडिट में असी सो तेंपरेचर आजाएगा 100 degree 100, 100 degree को,1-100 फारेचर नबवय हो, नाड़ी गद्य भी नबवय आ रहे है एक पिरेट में नबवय होगा सो तेंपरेचर हो जाएगा 101 degree यह सभी 1 degree है यह कौमन हैं, कौमन हैं है पच्छों में भी बढ़ोगा तो समय को कि आदमी कुछ ना कुछ तो तर्मीचर ज़ो कि और इन तो इसने दी ही घती होगी तो एक-चो येटीटी एगर टेंपरेचर हैं इसको उल्टा भी कर दें एक-108 kV तो नाठी आपकी दखमी के ही… और आपको दो लेखेना है पिना साथ हब कर दोडा को नाठी आपकी दमिपहे लेखना है जाहता हूं कि वैसा भक चांने घरमामीचल के दिया ओ निया स्जेट सपोंडूं आपकी दिया दिपनाओं हो। आखमें sensitively जयादा हो तो 100 है अब आगे चन्ये t LAT 100 है तो temperature holder हो जाएका 102 ह्ये 1 minuteлекes sa तो temperature 102 ह्ये फिर 110 है लाणी 1 minuteлекes 110 तो temperature 103 मिदिड ही को ज़गी आगा blij Morando sensitivelyanie फिर अगर 120 याँं तो temperature बढ़कर 204 आगा फिर 130 आगी तो temperature बढ़कर 105 आगा फिर 140 आगे तो temperature 106 आगा मतलब इसको सीदा तर देखें कि हल 10 ispandhan मड़ने पर एक बिगरी temperature बढ़ आगा ये बात आपके ध्यान की लानी है और दूसरी पात दिए नाडी का इस्पंद्र बढ़े तो नाडी का इस्पंद्र बढ़ता है एक knowledge आपको मिली, basic knowledge अब इससे आप अंदादा लगा सकते हैं कि वही temperature बढ़ा है अब temperature बढ़ा है तो फिर आप जयान करता हैं कि वही क्या करना एक ज़एटी बढ़ गया है अब इसको पूचे लाना पढ़ेगा तो यह चला गया तो बढ़ा मुश्किल होता है ब्रेंट पेर्डोने की संभावना ब्रेंट हैं कि वस्किष्टी बीमारिया जालत अब आजी हैं जब temperature बहुत उचा चला जाए और देर तक बनाते हैं जारा देर उचा temperature बॉर्डी में देहना चलिए साधर भाष्ण में कहते हैं दिमाग की लगी दिन खतरना है कि जान लेका हुआ हुआ है इसलिए जारा देर temperature बढ़ना रहे हैं तो फिर आप उपाई करेंगे हुए कम करना कम करने के लिए जबाई देगे लिए लिए आप करेंगे पता करना है कि हाथ की नाड़ी के लिए अपना है तो अपना भी पता चलिए ज़र्वार रपकर के लिए अब ये temperature हो गया अब इसमें ग्रेट ब्रशा की क्या है इसमें लिए temperature होगे है अगर ये temperature होगे है क्विकेटर तो नहीं हो रहा है? नहीं हो रहे नहीं हो बहुत होदा रहना है क्योंकि मैं एक साथ बोजा नहीं करना चाहता जितना आप रिसी करूँ मैं पहले इसे और एक सारव जानकरी देखु तरह आप इसमें पोला जाए सारव से खटिंगे जाना चाहिए और इस तरह जानकर देखु पहले आपको एज के हिसाब से बता दें कि ब्रण प्रशन क्या रहना चाहिए एज के हिसाब इस उम्र में कितना रहना चाहिए इस उम्र में कितना रहना चाहिए इसमें थोड़ी सी एक चीज है जो यूणीक है कि माा के गर्थ में जब अच्छा है तो उसका भीवी उधन की होगा दितना मांखका आखरी दिन तक जब तक वो मा के पास है जब नहीं तक उसका बीपी उतने होकर इतना बाग तो यह बाग तो पॉहना है इसके आगे चाहिए जन्म ले लिए अब उसका अपना स्वतन बीपी होगा तो जन्म लेने से पांच पे सामता है जन्म लेनी के पांच मे सामता है बने पहली दिन का बच्ज़ा है और पांच मे सामता है उसका ब्रट गषटर हायि और रोचानफे जो तरह से ना पर रहता है यह तो common होगा इसलिए अब इसमें निखेंगे तो जो higher limit है पुरत गश्रत की वो होगी 81 और lower limit होगी 45 BP की higher limit 81 lower limit 45 जल्म से पांच के साथ उसके बाद 5 साथ से लेके 10 साथ है 5 से लेकर 10 साथ है blood pressure की higher limit होगी 90 और lower limit होगी 50 थी 5 से 10 उसके बाद 10 से 15 साथ है तो blood pressure की higher limit होगी 100 और lower limit होगी 62 62 62 60 65 अब 15 से 20 साल की रेकर में जब बच्चा है तो उसकी higher limit है blood pressure की 110 और lower limit है 71 और यह बाद तरह है यह साल आखड़े जो है ना भारत के इसाफ से यूरोप में नहीं यह बच्चा है अमेरिका अभी बच्चा है अब अभी परत दूंदे यह अप्त देश के इसाफ से तो 15 से 20 बता क्या 15 से 20 से एक क्रूप में हो जाए थी 110 और इधर तक higher limit 110 lower limit इधर तक अब उसके बाद चरें 20 से 30 साल की उमर है 20 से 30 साल की उमर है blood pressure की higher limit होगी 120 और lower limit होगी 80 उसके बाद 30 से 35 साली की उमर में हायर लिमिट होगी 124 और लोगर लिमिट आजाएगी 82 बया से फिर उसके बाद 35 से 40 साली की उमर में ब्लड प्रेशर की हायर लिमिट है 126 और लोगर लिमिट है 83 अब इसके बाद बीपी बहुत देरे देरे बड़ता है बहुत देरे अब चलें 40 से 50 साली की उमर में ब्लड प्रेशर की हायर लिमिट है 148 और लोगर लिमिट है सिर्फ चौड़ा से फिर उसके बाद 50 से 60 साल हायर लिमिट है 132 लोगर लिमिट है 86 फिर 60 से 65 साल में हायर लिमिट है 136 लोगर लिमिट है 88 फिर 65 से 80 साल की एज गुरूप में हायर लिमिट है 140 और लोगर लिमिट है 90 फिर 65 से 80 और आगरी 80 से उपर जिनकी भी उमर असी के उपर है अब वो कितनी भी हो सकती है लेकिन ग्रट प्रेशर का जो लास्ट लिमिट होगा हायर लिमिट को 145 लिमिट है अब लोगर लिमिट होगी वो 92 अगर आपने ये सीरीज लिखी अच्छी से तो आप दिरब लिखी कि 20 से 30 साल की उमर से लेकर और 80 से उमर की उमर में जितने भी अंकाव में लिखे हैं इसमें बरुस्तरी हो रही है बहुत दीमे दीमे मतलब क्या है ब्लड प्रशर जनम से लेकर 20 साल तक बहुत देजी से बढ़ता है और 20 की उमर लेकर फिर मरने तक बहुत दीमे बढ़ता है इसका मतलब जाये? सीद्रा भूस्तर है कि जनम से 20-21 साल तक शरी के बढ़त हो रही है ब्रें का डवर्पनेंट हो रहा है, हज़ियों का डवर्प्शन हो रहा है, मास बढ़ रहा है, छा बढ़ रही है, रंप बढ़ रहा है हर चीज तो डवर्ब भी हो देगा, 20-21 में जाके साब बन हो जाता है, उसके आगे फिर डवर्ब होना रुप जाता है, तो जो डवर्ब्मेंट का स्टेज होता है, शरीम का, तो ब्लड टशर बहुत देजी की बढ़ता है, और एक जगे आता जब इसके हो गए, घंदियों का विकास इतना होना हो गया, उसके बास रख दशर बहुत देले देले बहुत, फिक है, अब आप किसी डॉक्तर के पास नहीं जाहेंगे, आज के बाद बीवी चेक कराएंगे, आप कुछ चेक करेंगे, कहने गए, सूची आपको पास है, इस एज गुरुप में तो कितना होन चाहिए, और इंस्ट्रुमेंट इसके बाद ही इस्तिमागे, आपको थोड़े दिने में बीवी भी हाँ से ही चेक कराना सिखाएंगे, जब आपको नाड़ी अच्छे से पकड़ना आ जाएगी ना, तो बीवी का कैलिपूरेशन भी बहुत पर्फेक्ट हो, हमारे सारे बै कि जितनी सम्मेदर शीनता ही उपियों में हैं हाथ में हैं, वो किसी इंस्ट्रुमेंट में रही हैं, क्योंकि सारे इंस्ट्रुमेंट इस हाथ के ही बढ़े हैं, तो जिसमें बनाया हैं इंस्ट्रुमेंट को वो ज्यादा साइस के लिवीं है, जीविंद चीज है, आपके कर्यमिशन गलत नहीं पढ़ेंगे श्राइक आप पर मशीन उसे जाते हैं अब आप बड़ेवर के जोरेशान हैं फिर आप वर्रशान क्यों है? श्राइक आप जाते हैं नौइशन वह लिए, रहां जाते हैं ब्लड प्रेशन चेक पराकर कोई कंफिसम नहीं आना चालिए हमें मालू में इस ते इस एज बूट में भी इतना रहता है हायर लिमिट ये लोवर लिमिट ये अब हमारे धारत के ताफमान और तासीर के इंताब से हैं यह जो ब्लड प्रेशन की हायर वोवर लिमिट है को एसे इसमें फिर का मसह बंद बात बश्काइब मंधो प्रतोम इसमें विटब हैं लिमिट अन्यर のषी워서 ये के इसमें पांठ पांच पांच बशातें एक इस में पांच जोड़े के तो सब्सक्राइब प्लस माइनस 5 प्लस माइनस 5 प्लस माइनस 5 तो इसको ध्यान रखा है कि अगर एग उर्ट के हिसाब से तो उसको स्वस्थ ही मानना कोई बिमारी का शिकारा आपना और उसका कोई इलाज करने के लिए प्रयास भिद करना वो सक्सायदी को अपने सेवी होता हुआ कि इतनी बात होगी एक तो भी कैपरेशन की बाद नाड़ी की दिन्सी से कैपरेशन को पख़़ने की बाद अब आभी द्रेट रशार और एक चीज़ और अगाता हमां से फिर थोड़े और कॉप्लिकेशन की तरफ पढ़े लिए सरल से कठिन की तरफ एक जरह जानकर ही यह द तो हमें पख़़ में आरेंगी बात है यह फिर थेनी काता है नाड़ी कप ही है बाती है फिर पिर पिर तरफ चाहिए तो बादवर्च जीने मैं से उसके एक परिजय कॉपरेशन दिये का परिजय तो नाएनृ, उन से आप पख़़ कर सकते हैं तो यह comparison वो ही कर पाएंगे जो प्रकर्थी को अच्छे से observe करते हैं प्रकर्थी को पॉड़ पे वो अच्छे से लिए करता है तो आपको पॉड़ना क्या है नाड़ी आपने पॉड़ने वागड़ी कैसे है ये नाड़ी की कद्धी देवो कैसी है अगर नाड़ी सर्थ की तरह से चल ते सब्सक्राइब आपको अच्छे साब जो रहना यह मैं मजार कर रहा हूं यह इसको आप उसी तरह से ध्यान देखाएं साब हमेशा सबक पर घ्रप जए करी भी चलविदा तो ऐसे चलविदा कर दो जब घर में घुशता है तब ही सीधा हो जाए आप देखोंगे जब वो बिल में घुशे जा तो बिल्कुल सीधा हो जाए और बिल के बाहर रहेगा तो तेडा हो जाए तो एक वागम aerospace अटासी निय alma तो स्त के जैसे वरो घर के बाहर चाहे ईतना केंदा हो झोरो है मनिडिशा जितना करना है उ्ल्टा सीधा थे खर जिन्तरी महा सुखी लेए यह सब किलिए श्त्रयों के लिए के लिए जब हरुशों की लिए जब भुशता है तो टेवा मिड़ा पर पहाँ चोने के दूसे हैं पत्नी भी, पत्नी भी, बहन भी, भाई भी, सब के लिए ये एकी दूना है तो आप साम की दूनी के पारे में ज्यान को साम ऐसे चलता है नाड़ी की अगर ऐसे ही चलते हैं ये थोड़ी एक पता चली जाएगा आप नाड़ी में लगाता है एक मिनट, दो मिनट, आपको हो सकता पाँच मिनट गरिया है, साथ मिनट गरिया है नाड़ी के लोग उसको बचाने की जरुदत ने को कि सीख रहे हैं जब सीख जाएगे तो एकी मिनट पता चाहिए तो नाड़ी लेगो और साथ की तरह से चल रही है तो समझ लोग ये नाड़ी ऐसे बेंटी की है जो बार्ग के लोगों की पीडा में है या बार्ग से पिले है मालब बार्ग उसका विक्र के स्थिम है जिसकी नाड़ी साथ की तरह से चलती है वह बाद के इस खुर्म है अब सर्व की तरह से चलने को और माइक्रो लेबर में चलने उभै अगर आपने लेखा भी होगा तो एक पेट उसका फिछाता फिपूलता है फिछाता फितुलता ऐसी चलना थी जब ठर्म दो अदम कर दो सब्सक्राइब कर दोगों के नाड़ी देखा आपको एक जैसे ही तो अब दूसरी है बाग पटेजिने दूसरी है नाड़ी अगर मेंडर की परसे चल है डाग चलंकी मटनर के छाटा है इसमूद नहीं होती उसकी चट्का होता तो नाड़ी दे आपने हाँ रखना हुआ है और वो चट्का बेले है हर सेक्टिंस के कुछ इसने में चट्का देशा आपे ड़की पैसे तो समझ लो वो भी अगी पित्त के वो भूसे पिलेग है पित्त के वो या पित्त की विक्रती उसको भी है और तीजरी है मोर देखा मोर मोर कैसे चलता है और आमाना से एक कदल करना फिर दूसरा करना फिर दीसरा करना गजी मन दोटी है मोर जो है न देश सरी चलता दी दे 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 और उसके चलने में बड़ी इलाय है, रिदम है, जबर्चस्त रिदम है, मोर के चलने में बहुत रिदम है, और एक दूसरी पक्षी है जिसके चलने में बहुत रिदम है, बत्तक, मोर है, बत्तक है, जो रिदम से चलने में नाड़ी के रिदम पर है, दीले से, फिर दीले से, तो समझ लोगों यदि कफ के प्रभाव में है या कफ की विक्रती उसको हुए जिसके प्रभाव में है उसी की विक्रती है तो फिर से लोगाई आपने लिख लिया अगर नाड़ी साशकिवती से है ऐसे खुना भिचटना भिचटना तो आप समझ्योच को आप और अगर नाड़ी आजी चल रही है प्रेटर की तरह से तुनक्त में रिदम में बोल की तरह से बत्तक की तरह से और भी जानते हैं जो आप जान लेना कि वो कम की भीक्रती में है अब आप यह जो कमतरी करें ना यह बहुत बड़े हैं मैंने कोड़े से फैसरे निकाल केड़ी की वार्वड़े जी किताफ के आपको बताया बार्वड़े जी ने तो वार विवर्टे इतने करमिंघा करिण दिया है कि कई बार उसको पड़ते पड़ते उजए भी करमिर्जम होजादा है कितने कमदरिक हैं, सब जानवरों तो उनों ने गिनाते हैं, कि ये बात की तरह से, ये इतने की तरह से, कि इस परते हैं. मैंने उसमें से सबसे सब्सक्राइब कर जो आपको समय के आजया, इतना बताय को कि अभी आप सीख रहें, जब आपकी सिद्धता बड़ती जाएगी, तो वो डिफिकल्टी और डिफिकल्ट कंपरिजन में आप जाएगी, बहुत बजाएगी, अब खाली बात मित कफी नहीं ह कहतरी, बात आर कफ भी हो सकता है, कफ और बित भी होसकता है, बित और बात भी होसकता है, यह आबस के Uh जिफिकल्ट कंपर through concepts, रहेंको सब्सक्राइगी, जादर बात मित कफी निखिन्तार है, बात फित उनन्तोर खक्ंपिनेता बात बहुत के समय कर दोंदे को से जोगे य यह नाड़ी का परीशन हम सीखें आज से देख लिए आए आप में बारबार इसका प्रियास करते हैं आपकों का परीशन भी सीखें आप लामा के नाड़ी परीशन की आप एज गूरूप बहले डिखाने को बताओं गूरूप अबब 60 अबब 60 अबब 60 अबब 60 अबब 60 मिन आप भी बन हें आप से भी आप कैसे निकारें हैं अबब 60 एक्सम्ते फाइव ग्रेये संदपाइविक नहीं के और牠 और मास सिंदपाइव 65 to 75, यह आप ध्यान करते, या 75 to 85, अब अब 60 जाएगा न 75 से 85 बाते रेंच जाएगा, अब हमको अब 60 कैलिशन, सबोसकर बहुत अच्छा बात आगी, उदारण भी आगे, अब हमको ध्यान करता है कि 60 से 80 के पीछ में, 90 के पीछ में अग्रेट पीछ में तो एक लिमिट है 75 सब्सक्राइगा, इसका मीन निका दो, बस वो ही ना आएगे, मीन निका दो, अब अब लों को जोड़ो, दो का बाते हैं, एवरेज कहते हैं, वैसे एवरेज बहुत कराप शब्स है, लेकिं सम्झाने मिलें, तो आप दो को जोड़ो, पिछत्तर और फिछासी को जोड़ो, वो दो से बाते हैं, जो हम का आएगा, वो आईडिया हो, आईडिया, साठ से हो, कीके, अब इस साठ से बीचे की रेज में कोई बात करेगा, मांगो मैं बात करता हूँ, थोड़ी देर के लिए मेरे प्रश्म का उतर दो, पिछत्तर साल की उमर है, क्या निक हो, वो ही तरीक आप रेंज में हैं, सिक्स्टी से एटी टे, तो आपको वही करना पड़ेगा, दोनों को जोड़ो, दोता बात से, ठीक है, ठीक है, ऐसी मान लोगो, मैं बात करना हूँ, बच्छपन साही जेंगे, आप, बस, सिक्स्टी फाइज से सेवंटी फाइज में जाहींगे, वाले और टेंपरचर के हिसाब से नाड़ी, नाड़ी के हिसाब से अड़ा जाएगा, फिर आपो नाड़ी ऐसे चल वही एगी, बात बित्यकफ टेशन वालेगे, और बात बित्यकफ जब तर हुगया, तब आपका मेडिसिन तर हो जाएगा, क्या को ऊछन सी घवा लेगी है, जो हाँ डाडी इकूल पल्स नाडी इएकुल प्ल्स याज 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 32 पल्स के बोस्ता है 72 जो है ना बहुत अच्छा सवाल है 72 जो पल्स है वो आपको बहु ज़्यन कही देना चाहता हूं European American Standard से है European American Standard से है हमारे भारत के सभी डॉक्टर जो MBPS पढ़ते हैं सब के सब वहीं से लिवस पढ़ते हैं लगवाद को यूरोप पर अवरेक आते हैं और जो इस्टेंडराइजेशन है इस्टेंडराइजेशन को यूरोपिया हमेरी करें भारत में थोड़ा इंतर आएगा हर भारत इंतर आएगा फ् Això दोटर जो बता रहा है वो है चो उनके टैक्स पूब्ड में उसको बाळा गया और सिखाया गया टेक्स्बुक सभी की सभी दूरोगियन अमेरिकन उनिवर्सिटी के स्टेटर्ट पर बनी है। भारत के स्टेटर्ट पर जो टेक्स्बुक बनी है, वो एक ही जगे से छपी है। यह आज तक हमको पपने कोगी है। गुर्पुल कांड़ी विश्व इदियाला लिए निए जो आयूबेक की सबसे बड़ी उनिवर्सिटी है। आये समाज के उसको गताया। वो उनिवर्सिटी से जो बनी है किताब है जो भारत के लिए इस्टेटर्ट बना गए जनी आपको बताया। तो ड्वारर केरहा है एक ल squeezed issue जेनद अपको गुई के जापसे आपको ज्याद लखना है अपनी एस्टेंडर्र के हिसापसे तो बारत दी थाफिर के हिसापसे यह जेक्थ में तर्फद ज тобой तरह को हुँ है किसी भी केझ अटिंबलेशन यह रूल में यह आसोबाद है, आप मैंने कुछ exceptions को होते हैं, तो अपने देशे में भी कुछ exceptions हैं, जो दुनिया वालों को समझे के नहीं आए जाए, वो एक exception आप जिना पर सको होते हैं, आप अगले इससार में बहुत फज़ गई हैं, यह बहुत भूँ हैं, यह बहुत अगर विटिम नार बल गए, चाहे रेंच कुछ कुछ रहे हैं, अगर आप कोई नमें करते हैं, तो जान लेजे कि विप्री नार बलत है, चाहे रेंच कुछ भी कुछ बी। अब मैं एक उदारें से सब्जाएंगा, सिर्डिया चड़ते पर आपको कोई तकलिफ नहीं होगे, और ब्लड प्रेशन नापा आपने, तो वो पता रहा है कि जोगी नीचे वाला को बनते हैं और उपर वाला 150-160 है, या नीचे वाला 100 हो दियां, उपर वाला 170 है, लेकि सिर् सारे रूप ऐसे हैं, जिनका रेंच के हिसाब से तो बीवी बहुत आई है, और 20 साल से मैं उनको देख रहा हूँ, सल्थी और जुकाम भी नहीं हुआ, और रेंच आई है, बीवी हमेशा, मेरे धर में एक बहन आती है, काम करनी है, वो जाहुद मुछा रखती है, उसका बी जबी मैं बेखा है, मैं परिशान हो गिर ए्युके रचिम ये जिनर्शन है, और जीेड है, और जीस है, और मैंने कहीवार और उसको शक किया, किन्को कुछ तक्लीम को नहीं इ具 स्समे आप तक्लीम में स्युनिया चर्टी मों स्युनिया उतर थी, उतर थी, और मैंने कि एक नहीं, दो नहीं, पांच नहीं, सौ, दोसो, पांक सो अजार ऐसे पेशन देता, जिनकी रेज बहुत आई, या रेज बहुत लोग, ना उसी भी चर्टे ना उतर नहीं, तो बस आप यह रियाद है, यह भ इदर की दर्कन की चीठात है, तो आप समझ लेना आपको दीदी दीदी से शिकायश में, दिमाग में वाइरस हटा है, और जो सीरिया चड़ते उतरते कंप्लेंट काने करें, या तो आपको मुह सूटने लगे, या तो होच सूटने लगे, या तो इदर की दर्कन पढ़ने या तो सांस हुखने लगे, या तो आपको रूपना पढ़ जाए सीरियों में, तभी आप आगे बढ़ना जाए, अब उनको तो कुछ प्रॉब्लम है, और वो है तो क्या है, ये मेरा अब्सर्वेशन, तजोर्व में मैं से आया, वाग व्यान है, बाहग बट्टिकी ने य ये दस बारे साथ से मैं करते करते देखा, सीखा समझा, कि जिसको सीमिया चलते तो तक्रीप नहीं है, अब मैंने इसमें और एक तो चीज जोड़ी है, वो भी आप रहां करते है, कि आपको अगर पता करना है, कि मैं ओवर विट्टू की नहीं हूँ, मुझे बजल जादा ह कि नहीं है, तो ये तो बोडी मार्स हिंटेक्स है, ये बोडी मार्स हिंटेक्स है, ये बोडी मार्स हिंटेक्स तो ये लोग अमेरिका कैसे लिए है, हिंदुस्तानी सिंटर्ट ये है, हो ये ही, कि सीलिया चलते सामें पोडी तक्लीप नहीं है, तो आपका बजल आपके लि जी क्या कोई फ्लोर की बात करां एक फ्लोर की बात करां एक फ्लोर को चलते समय अगर आपको कोई नहीं आ रही है न रुकावट आ रही है तो बजन भी आपका बरावर है वो भले देवस्व लोग है आप मैंने ये देख लिए कि अगर आपको एक मंजिन सीवी चलने में कोई तक्रीफ नहीं है वजन भले देवसव के वो कोई परष्ट नहीं होगता मतलब आपको कहीं भी कोई ब्लॉकेज नहीं है कहीं आपका kolesterol तकीव की इस्थिदी में नहीं है कहीं प्राइए इस्थाइड आपको परिशान नहीं है माने आपको नॉर्मल अगर है CV चरना उंटरना वजन कितना भी रहने दो बीपी कितना भी रहने आप उपने को समझना हम तो स्वस्त हैं और जब CV चरने में एक मंदी में तखीव में शुरू हो जाएं तब समझना की प्रफ़ण है तब आजे बहना कि अभम में चाह करना का तो मेरी बात अपने ओ ये वजन कम करना तब शुरू करना जब CV चरने में तखीव आए जब तर नहीं आ रही है वजन को करने की कोशिश मत करो जैसा है रहने है। यह मोड़ी बात है जो आपको समझानी के लिए में कहा। नहीं तो क्या होता है कि वजन बढ़ने का ऐसा फिदूर समझ आ गया है। जो अब दुनिया मैं यह बहुत बढ़ा वो है इंडूरी आपनों मालूं में बज़ट पत्ला करने सा सबसे बड़ा tagशनी चलगा इस तरह कीति हरा अब को डि़ो नाम से चलगा यह बहुत बड़ी दिर्भी नाम से चलगा है। इंको बनाना है पैशला इनको करना है धंता, उनको आपके हेल्ग से कुछ लेना देना है, उनको पैसा चाहिए, आप इतनी फीज दे दो, तो ये इतनी फीज दे दो, तो हम अकसर उनके चक्तरों में फसकर परिशान होती हैं, ये मैं इसलिए कहना हूँ लिए पिसले 10 दिल, सीव शार बहुत में में पैशैन करना हूँ, जयोझा का पार्जन में कुछ होती है? या किसी दॉक्टर ने कहती है आप अप्ले देते हैं यह दॉक्टर के अप्सर्वेशन पे ने आप उप्सर्वेशन से तर्व मैं सीर्वी चॉड़ सकता हूं एक बंदी लाराम से और उतर सकता हूं तो कोई तख्लीट नहीं अगर चड़ने में हो रहा है तो दर्व होगा ने अमान वो बज़न ज्याता सच में है एक थोड़ी देट इनकर वो बज़न जाता ही है तो निश्चर तुम उपसे सीर्वी चड़ने में पाउटिं करता आएगा बुढ़ने पे दर आएगा वो सकता कमर में भी दरता जाये सांस बहुत देज चलने लगे तो कम करना है और कितना कम करना है फिर वही पर आजाओ जितना सीवी चड़ने में तक्लीफ ना रहे इतना ही कम करना है वो किलो के हिसाब से लिए बहुत करने बहुत तक्लीफ है आप शाइद जानते हैं शरीर को फै्ट भी चलिए ऐसा नहीं है बिना बना फैट iau शरीर चलिए तो बजन चलिए बांस भी चलिए क्राइद भी बरल्दकर हाtrा अट उम्ज समस्य आज You कोई माल भूठ ऑफ पत्लिथी वाठ बैंना को अखे हो नहीं है 20 बच्छे और नों की श्रात fantasy DS मेरी जो बहुत बुब्ली पत्ले हैं उसको तो त्राहिमा हो जाए इसलिए बहुत पतला होने की कोशिश मुद करिये यह जो catwalk पे चलने वाली लग्किया हैं इनको देखे जिन्म की जिसाइद मत करें मेरे पास कई patient है वो catwalk आले लिए मेरे बंबल में भी जाता हूँ नो बहुत patient है वो catwalk मैं जाता हूँ क्या complaint लेकर मेरे पास आते हैं और वो पतले रुपले इसलिए रहते हैं कि उनको पैसा बिलता है तभी तक जब तक वो पतले रुपले हैं जिस दिन ओबल मेरे वो है उनको तो industry निकाल के बाहर बेंगे दिये तो उनको security का problem है financial security का problem है इसमें हर च्वाण वो देश पे रहते सो ग्राफ़ी बजल नहीं कोड़ना चाहिए आप तो ये pension नहीं लेखना है एक तो catwalk industry, manufacturing industry और दूसरी है film industry फिल्पिट तस्वीर ही उनको निकाल में भेख देती है क्योंकि उन्होंने अपने मानक बनाए सुन्दर पाका उनका मानक है दुबला पतला भोना और विज़त विज़त पर उसकी हुपमाई भी रखी है समर इसी होनी चाहिए गर्दन इतनी पत्री होनी चलिए सुराही ऐसी गर्दन तो मैंने को सुराही आख़ो यह ऐसे भालतू के हमारी देश में चक्कर चले कि ऐसी कमर ऐसी गर्दन ऐसी चैस्ट ऐसा यह यह आप सम मत बजिए आप तों बोटी बात की आख़े इस्तरी होया तोश बड़े है या छोटे बच्चे मताओं सब के लिए एक ही करा दों एक माला सीवी एक मंदिल सीवी हराम से चड़ते हैं तब तक कुछ सुचिए दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइक कमेंट और शेयर करें और हां हमारा एंडरोड एप डाउनलोड करना ना भूलें एक मार बालन ना दो करताओं